मैं इस वक्त हूँ ग्राम पंचायत नैनपुर में, जो जिला सूरजपुर के अंतर्गत आता है। प्रेमनगर विधानसभा से अभी खेल साय जी विधायक हैं वर्तमान में, और खेल साय जी ने कितना यहाँ नैनपुर की जनता के बीच वो आए हैं, कितना ध्यान दिए हैं, कितना इनके सुख दुख दर्द में इनकी उनकी सहभागिता रही है, इस पर भी हम जानते हैं। तो आइए बातचीत का शुरुआत करते हैं। क्या नाम है भैया?
मेरा नाम जगमोहन यादव है।
जगमोहन यादव, आप यहीं रहता है, नैनपुर में ही घर है? कौन
नैनपुर घर है, परसोन पारा,
अच्छा, कौन वार्ड में आते?
ये दसवां वार्ड है।
मैं वही कहत रहन भैया, एक बार चले हों कि भाई पाँच साल भूपेश काका कर सरकार रहीस और खेल साय जी विधायक रहीन। खेल साय जी यहाँ कितना आना जाना करत रहीन, कितना आप मन के दुख दर्द में साथ खड़ा रहीन और काम काज कितना होई से पाँच साल में?
तो अभी के स्थिति में खेल से हमारे यहाँ का विधायक थे और उसका स्वभाव भी बहुत अच्छा था। मेरे को लगता है चार या पांच बार ऐसे अपने यहाँ आए गए भी हैं और उनके कार्यकाल में अपने यहाँ का विकास भी बहुत अच्छा हुआ है।
क्या क्या विकास हुआ है, अगर आप विकास के बारे में बताना चाहें कि भाई ये बदलाव हुआ है, ये दिखता है जिससे यहाँ की जनता बहुत खुश है, कौन कौन से काम है?
अपने यहाँ में सीसी रोड बना, पुलिया बना उधर जारा घाट की तरफ, और एक तटबंध बना है, ऐसी करके। और
आप तो पाँच छह नाम गिना दिए और तीन ही बता पा रहे हैं। आगे बढ़ते हैं। क्या नाम है दादा?
रमेश्वर है। ये सड़क ला चले जाइयो।
अच्छा अच्छा, का करता दादा?
खेती बाड़ी।
काका तो इंसान लगाए हा, बुने हा, काका है
कहाँ जी?
कथो धान कर खेती करे हा, दाल
धान का खेती कर दाऊ।
धान कर तो पानी है ठीके गिरे रहीस।
ठीक है तो गिरी से।
वोट देथा दादा? वोट देथा ना?
अब वोट देहा थी हम वोट
कके देथा? पंजा कतीन जाथा कि फूल कतीन?
कहाँ पर जाई लगी फायदा मिली तो ही बात तो जाबो।
तो कौन हर फायदा देथे, यही जाने बर तो मैं आए हूँ कि भाई पंजा हर बढ़िया फायदा देल कि फूल हर देल।
कोई जे फायदा दे तभी तो जाबो नहीं दब।
अच्छा, का नाम है भैया?
फलेश्वर।
गुटखा खाता भैया?
हाँ खाए हो भैया,
लेकिन एला नहीं खाए के चाहिए।
तो का करिए आप बना दे से कंपनी है तो खाने पड़ते भैया।
अरे तो भाई कंपनी हर आगरो चीज ला बनाई से।
ओकर सामान है थोड़े बीकी भैया, नहीं खाबो तो।
अच्छा, ओकर बीके के चलते बना था, खा था नहीं। चला ठीक है भैया, मैं यही पूछत रहेन कि गांव गली में पाँच साल में कितना काम धंधा होई से, का कर का, का, का काम हर नजर में दिखथे जेला आप मन मने करथा, आप मन के मन में खुशी है वो काम के देखते हुए।
हमर गांव में मुखिया है ना भैया, ओकरे माध्यम से दुख सुख सब बराबर चलत है। अब बढ़िया विकास करत है, वो मुखिया का सब सिर भार है, जेला बताथे तेला जानथन। अब बढ़िया रोड उड मला बनवावत है और कोई दुख तकलीफ रहते तो कभी बुलाथी तो आ जाथे।
वो मुखिया का नाम का है भैया?
तो मुन्नी सरपंच।
अच्छा, मुन्नी सरपंच हैं। अच्छा, ये दरी अभी जब चुनाव होही तो पंजा कतीन निहा कर जाना पसंद करही कि फूल कतीन?
तो भैया आए वाला समय हम बताही, हमर गांव गली एकता चलथे ना, हमर गांव में निर्विरोध चलथे, जेला हमर गांव वाले मन बोल देथे ना तो वही होथे,
वही छोते नहीं तो अभी तय नहीं हुई से।
तय नहीं होई से अभी भैया, काहे कि बैठक लगी।
पिछले बार में ककर कतिन जाना हो रही, पंजा कतिन की फूल कतिन?
तो अब ये बार तो भूपेश बघेल ला बनाए रहेन सब मिल के।
आगूदार का विचार बनत है कि उखे फिर से गद्दी में बैठाए खवे कि ये दारी उलट फेर करके भी हो सकत है गुंजाइश?
तो सब झन जुटब ना गांव वाले मन, अब बढ़िया बैठ के चर्चा करब तो गांव वाला सब एकता लेबो तो राय सलाह बनाब तो अब जेके दें, चाहे कांग्रेस ला दें चाहे फूल वाले के दें।
जनपद सदस्य और जिला पंचायत सदस्य दोनों का भूमिका आपके नैनपुर गांव में कैसा है?
ठीक है भैया, दोनों करते हैं।
कौन बढ़िया करता है? दोनों अच्छा करते हैं। क्या नाम है भैया?
मेरा नाम जलसा है।
यहाँ बहुत सारे प्रतिनिधि होते हैं, पंच होते हैं, सरपंच होते हैं, उप सरपंच होते हैं, जनपद सदस्य, जिला पंचायत सदस्य, विधायक, इन सभी में से सबसे अच्छा सक्रिय कौन प्रतिनिधि है?
गांव, गांव के दुख दर्द में तो सरपंच ही रहते हैं ज़्यादा, और जिला सदस्य श्री कुलदीप बिहारी जी हैं, बिहारी, बिहारी कुलदीप जी, वो हम गांव के छोटा मोटा कोई भी समस्या रहता है आकर के एक बार फ़ोन करते हैं, वो आ जाते हैं, और कोई भी समस्या रहता है जितना बनता है उतना समस्या का समाधान करते हैं।
प्रेम शाह यादव जी हैं।
अच्छा यादव जी, हाँ तो यादव जी पंजा कतिन है कि फूल कतिन है?
तो अगले बार तो पंजे कत्ती गए रहे।
और ये दारी का लगते?
ये बार वही वाला बात है कि अब गांव में बैठक होई, चर्चा होई, ओकर बाद फिर पता चले।
अच्छा, जे कस प्लान बनाए रहा कि भाई पंजा कतिन जाना है और आप मन के गांव में ये सुने का मौका मिली से कि आ, आप सबको एकजुट हो जाता और एक तरफा निर्विरोध चयन करता, तो जे हिसाब से निर्विरोध बनाए रहा वो हिसाब से गांव में विकास करी से भूपेश काका हर खेल साय जी आए रहीन, देखे रहीन, काम धंधा देहे रहीन, आप मन के दुख सुख में खड़ा रहीन,
तो साथ देहिन तो भाई तबे तो काम होइस पूरा, अब हर जगह का काम चलिस बढ़िया से, चलिस चलिस काम।
बढ़िया से आप बताओ भैया।
मोर नाम पारसनाथ है।
पारसनाथ, भटगांव में तो पारसनाथ जी <laughs> विधायक भी हैं।
वो तो विधायक जी हैं, मैं तो भाई ग्रामवासी हूँ।
ग्रामवासी है, ठीक है। ग्राम के देखते हुए यहाँ का का समस्या दिखथे, का का आ, ऐसा दुख तकलीफ है जेला आप मन चाहता कि सरकार हर दूर करे?
इतना विकास होए के बाद भी कुछ कुछ काम है सब बच गई से, जो कि आगामी भविष्य में लगत है कि वो काम को होए के आवश्यकता है।
जैसे कि एक दो नाम अगर आप मन लेना चाहें।
हमार आज जो वृक्षारोपण हुई सो वृक्षारोपण के उप स्वास्थ्य केंद्र में ही बाउंड्री वाल के बहुत ज़रूरत है, ताकि जो मवेशी हैं वो हमार जो वृक्षारोपण हुई सो पौधा मन के कहीं खा ना जाए और एकर से हमके क्षति पहुंची। एकर अलावा जैसे गांव में कहीं कहीं छूट फूट काम, कहीं सड़क बच गई से, कहीं पुल बच गई से, ये सब काम ला भी आगामी भविष्य में ओकर आवश्यकता महसूस करल जात है।
क्या नाम है मैम आपका?
मेरा जगमनिया सिंह।
क्या करती हैं आप?
मैं वार्ड पंच हूँ।
कौन से वार्ड की पंच हैं?
पाँच।
आप पंच हैं और नैनपुर ये गांव है, ये सूरजपुर जिले के चंद ऐसे गांव होंगे, बहुत गिने चुने ऐसे गांव होते हैं जहां पर आ, निर्विरोध चुने जाते हैं, जिसमें चाहे मैंने सुना कि यहाँ पंचों का निर्विरोध चयन होता है, सरपंच का होता है, उप सरपंच का होता है। तो आखिर ये कैसे संभव हो पाता है? आ, इतनी बड़ी आ, आबादी वाला ये गांव है और एक होकर के निर्विरोध चुने जाते हैं। आप भी निर्विरोध चुनी गई हैं?
जी, पंच निर्विरोध चुनी गई हूँ। देखिए, इसमें हम लोग गांव का एकता, जैसे छोटा सा गांव है उसमें हम लोग भेदभाव नहीं चाहते। हर आदमी का एकता से सलाह लेके हम लोग सोचते हैं कि अगर निर्विरोध चुने जाएं तो हर आदमी अच्छा से रहेंगे।
अच्छा, निर्विरोध चुन करके आए हैं, सरकार की तरफ से कितना लाभ हुआ है और आप लोग इस गांव में कितना विकास काम अब तक कराए हैं, जो चार साल लगभग पूरा हो चुक होने को है, तो इन चार सालों में लगभग कितना काम आप लोगों ने किया है?
सीसी रोड हुआ है और हर चीज़ का थोड़ा-थोड़ा, ज़्यादा नहीं। उसमें निर्विरोध चुनते हैं, उसमें भी कुछ फंड देते हैं, उसमें हम लोग गांव का विकास थोड़ा बहुत कर लेते हैं और गांव का विकास हो रहा है।
यहाँ के लोग किस दल को ज़्यादा पसंद करते हैं, क्योंकि छत्तीसगढ़ में दो ही दल हैं प्रमुख रूप से, बीजेपी और कांग्रेस। तो यहाँ की जनता का जो मनोभाव है वो किधर ज़्यादा उनको विश्वास होता है, बीजेपी के प्रति या कांग्रेस के प्रति?
कांग्रेस के प्रति है और रहेगा। अभी हम लोग एक इकट्ठा होकर नहीं विचार किए हैं। अभी दो महीना अभी बाकी है चुनाव, दो माह के बाद हम लोग बताएंगे डिस्कस करके कि किसको चुना जाए।
क्या नाम है भैया?
सर मैं ग्राम नैनपुर का हूँ, मेरा नाम हीरा साय यादव है।
हीरा साय जी, क्या करते हैं हीरा साय भाई?
सर खेती बाड़ी करते हैं।
खेती में क्या क्या करना पसंद करते हैं आप?
खेती में तो यही धान का खेती करते हैं, उड़द का खेती करते हैं।
अच्छा, ठीक ठाक आमदनी हो जाता है?
हाँ, ठीक ठाक तो हो ही जाता है।
चलिए, मैं ये पूछ रहा था भाई कि अभी जो चुनाव होगा दो महीने बाद, विधानसभा चुनाव चुने जाएंगे, तो उसमें नैनपुर के जनता, आप जैसे युवा दोस्त लोग किसके तरफ ज़्यादा झुकाव रखेंगे, कांग्रेस या बीजेपी?
देखिए सर, हम लोग तो युवा हैं, हम लोग के साथ ही बहुत युवा हैं, पर हम लोग <clears throat> अभी मेरा एक गाड़ी चोरी हुआ है। अगर मेरा गाड़ी का समस्या अगर हल हो जाता है तो हम सारी युवा हमारे साथ आएगा, जो पार्टी हमको साथ देगा। अभी तो कई सर के पास गए तो अभी कांग्रेस में था तो हमारा कोई सुनाई नहीं हो रहा है। अभी दिसंबर में मेरा गाड़ी चोरी हुआ था।
तो आपके गाड़ी गाड़ी मिल जाने से सारे सा, साथी आपके तरफ हो जाएंगे?
हाँ सर, अभी हमारे युवा को साथी करेंगे तो इकट्ठा करेंगे, गांव का ये सब इकट्ठे रहते हैं। तो हमारे
विकास कितना हुआ है पाँच सालों में?
विकास तो हुआ है सर, पर जो हमारा जो गरीब लोग का समस्या आता है, जो हम जाते हैं सर लोग के पास जो विधायक रहते हैं से और कुछ रहते हैं, उनके पास जाते हैं तो हमारा सुनाई नहीं होता है। तो अब देखिए किस बार हमारे गांव के इकट्ठा होते हैं तो अब किसको इस बार चुनाई।
धान जब बेचने की बारी आती है तो आसानी से धान बिक जाता है।
हाँ, आसानी से तो धान बिक जाता है।
कर्जा माफी की बात सरकार कहती है, कर्जा माफी यहाँ हुआ है?
हाँ, किसी किसी किसान का कर्जा माफ़ी हो गया है, हम लोग का तो कर्जा नहीं था तो हम लोग को मालूम नहीं है।
इसमें कहते हैं बेरोजगारी भत्ता भूपेश काका दे रहे हैं, ऐसे कोई साथी हैं जो जिनके परिवार में बेरोजगारी भत्ता मिल रहा हो?
ऐसा तो कोई नहीं है सर।
ऐसा लगभग कितने लोगों को मिलता होगा ये भी जानकारी नहीं है। जैसा कि मैंने आपको बताया कि मैं इस वक्त ग्राम पंचायत नैनपुर में हूँ, जो सूरजपुर जिले के अंतर्गत आता है। और इस ग्राम पंचायत की सबसे बड़ी खासियत ये, ये है कि यहाँ पर लोग एकमत हैं, एकजुट हैं, एक एक होकर के कोई निर्णय लेते हैं। चाहे इनके यहाँ पंच का चुनाव हो, सरपंच का चुनाव हो, उप सरपंच का चुनाव हो, या फिर विधानसभा या लोकसभा का भी चुनाव हो, पूरे गांव एक होकर के निर्विरोध बनाते हैं, एक तरफा वोट करते हैं। यानी यहाँ पर वोट नहीं होता है, चूँकि विधानसभा लोकसभा में होना अनिवार्य है तो होता है, बाकी पंचायत लेवल पर कोई चुनाव नहीं होता। तो ऐसा विरले इस तरह के ग्राम पंचायत होते हैं। ये वीडियो आपको कैसा लगा हमें कमेंट बॉक्स पर लिख करके ज़रूर बताइएगा। चैनल में नए होंगे तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा।